बदन दर्थ के घरेलू उपाए लेकिन कई लोगों को पूरे शरीर में दर्थ की शिकाइप भी रहती है ऐसे में वह दर्थ को कम करने के लिए पेन किलर दवाओं का सहारा लेते हैं हाला कि पेन के लिए दवाओं तुरंत आराम तो दे देती हैं लेकिन लंबे समय तक इन दवाओं का इस्तमाल आपके स्वास्थाई को नुकसान भी पहुँचा सकता है अगर आप भी बदन दर्थ से परेशान और आयूरवेदिक तवासे दर्थ को दूर भगाना चाहते हैं तो इन उपायों को आजमाएं अगर आप मानस्पेशियों के दर्थ से परेशान हैं तो आपको एपल साइडस सिर्क एका इस्तमाल करना चाहिए यह शरीर को सूधन प्रभाव देने के लिए जाना जाता है दर्थ होने पर गुंगुने पानी के टब में दो कप से इप साइडर सिर्का मिला कर लें फिर दर्थ वाले हिस्से को इस मिश्रण में थोड़ी देर के लिए रखें और आप महसूस करेंगे की दर्थ हीरे धीरे कम हो रहा है अदरक अदरक को कुद्रती पेन के लगा जाता है अपने एंटी इफ्लेमेंटरी गुणों के कारण अदरक शरीर में दर्थ को दूर करनी का एक प्राकृतिक उप्चार है यह रख प्रवाह और परिसन चरण में सुधार करने में मदद करता है अदरक की चायमान स्पेशियों में दर्थ से राहत देती है इसके अलावा ताजय अदरक को घीस कर उसे हल्का गर्म करके किसी चूती कपड़े में लेकर दर्थ वाले हिस्से पर 15 मिनिट के लिए बांधे नियमित रूप से दिन में 2-3 दिनों तक से करने से दर्थ में राहत मिल जाएगी हल्दी हल्दी में अनेक और शाधिय गुण पाए जाते हैं स्वास्थे के लिए हल्दी रामवान ही है एंटी इफ्लेमेंटरी गुणों के कारण हल्दी एक प्राकृतिक पैन किला की तरहें काम करती है यदी बदन दर्थ हो तो हल्दी च्यून को दूद के साथ लेने पर राहत मिलती है शरीर के किसी भी स्थान की सूजन के साथ दर्थ और जलन हो तो हल्दी के पेस्ट का बाहरी प्रयोग करने से इन तकलीफों में आराम मिल जाता है प्रिय दोस्तों आयर्वेदे को प्चार घरेलू नुसके एवं स्वास्थे से संबंदित अधिक जानकारी के लिए इस विडियो को अंध तक देखे दालचीनी अगर आप पीजोडों के दर्थ से परिशान है तो आपको राहत पाने के लिए दालचीनी की जरूरत होती है एंटियोक्सीडेंट और एंटिइंफ्लेमेंटरी गुणों के कारण अकसर अर्थराइटिस के लिए इस प्राकृते को उपचार का उप्योग किया जाता है हलके गर्म पानी में दालचीनी पाउडर थोड़े से शहद को मिला कर शरीर में दर्थ वाले अंग पर लगा कर हलके हाथों से मालिश करने से फाइदा होता है एक कप हलके गर्म पानी में एक चमच शहद और आधा चमच दाल चीनी पाउडा मिला कर पीने से भी जोडों के दर्द में राहत मिलती है लाल मिर्च एंटी इंफ्लेमेंटरी और इनाल जैसे गुणों के कारण लाल मिर्च मान स्पेशियों के दर्द को दूर करने का एक शांदा रुपाए है इसके अलावा यह सूजन और कठोर्ता को कम करने में मदद करता है लाल मिर्च में ऐसे तत्वा मौजूद हैं जो शरीर में उठने वाले दर्द का निवारण के लिए लाब दायक होते है सरसों का देल शरीर में दर्द से राहत देने वाले तेलों में यह सबसे अच्छे तेलों में से एक है इसमें मौजूद प्राकृतिक मलवा त्वचा की सतह पर रक्त के प्रवाह को बढ़ाता है यह मसल्स को धीला करने और सकुलेशन में सुधार कर दर्थ से राहत देने और घाव को भरने की प्रक्रिया में तेजी लाने में मदद करता है इसके सही उप्योग से आपको दवाई की भी जरूरत नहीं होगी क्यूंकि सर्सो के तेल में दर्थ नाशिक गुण है यदि गठिया से परिशाने हैं तो सर्सो के तेल में कपूर मिलाकर मालिश करने से दर्थ में राहत मिलती है यदि कमर दर्थ हो तो सर्सो के तेल में थोड़ी हिंग अजवाईन और लहसुन मिलाकर गर्म करने और उसे कमर पर लगाएं पिंगलियों का दर्थ हो तो सर्सो के तेल को गुनगुना करके मालिश करना चाहिए चैरी चेरी आपके शरीर को पोटेशियम और मेगनीशियम देता है यह जोडों के दर्थ और गठिया जैसे समस्याओं को दूर रखने में मदद करता है पोटेशियम सूजिन को दूर करने और मेगनीशियम प्राकृतिक दर्थ निवारक के रूप में काम करता है इसके अलावा चेरी में इंथोक्यनिंस नामक एंटियोक्सीडेन पाया जाता है जो जलन को कम करता है दर्थ और जलन को कम करने के लिए चेरी का जूस पिये या पोड़ी पे इनको दूर रखने के लिए नियमित रूप से 8-10 चेरी खाएं इससे पेरों और हाथ की मान स्पेशियों में होने वाले दर्थ से आराम मिलता है गठिया आर्थराइटिस का आयुर्वेदे को प्चार और थौक्सल प्लास काप्सूल गठिया का आयुर्वेदेक इलाज है यह आयुर्वेदेक कैप्सूल बदन दर्द को दूर करने में मदद करते हैं और थौक्सल प्लास काप्सूल की अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट आयुश्यरेमेडीज.न पर जाएं क्या आप भी किसी स्वास्थे संब्रंदी समस्या से परिशान हैं? यदि हाँ पनिशुल का आयुर्वेदेक परामर्श ही तुअत्वा अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर्क करने में संकूच न करें हमारे चानल को सब्सक्राइब कर हमारे साथ चुड़ें और हमारी आने वाली नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए यूट्योब के बेल आइकन को प्रेस करें